एंड वेलकम गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं काफ़ी अच्छे होंगे। Oman D10 League का ट्वेल्थ मैच कवर कर रहे हैं। ये मुकाबला AZA vs QUT के बीच में मैच खेला जाएगा और इस वीडियो में हम डीपली एनालिसिस करेंगे किस प्लेयर को यहाँ से आप सभी को स्मॉलेस्ट टीम्स में पिक करके चलना और किस प्लेयर को हमें यहाँ से ग्रैंड लीग टीम्स में ट्राई करना है। विद जो भी आपके कैप्टन और वाइस कप्तान के लिए इंपॉर्टेंट और डिफ़ॉल्ट प्लेयर्स रहेंगे इनके बारे में भी डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। और ओमान टी टेन के अंदर ऑलमोस्ट हम प्रॉफिट ही कमा रहे। रिसेंट के हमने जो भी मुकाबले सीजन का कवर किए ऑलमोस्ट ज़्यादातर मैचेस हमने प्रॉफिट ही कमाए। अभी रिसेंट मॉर्निंग में स्टार्टिंग दो मैचों में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट रहा था, एक मैचेस उतना खास अच्छा नहीं गया, हालांकि एवरेज रिजल्ट रहा था। अब देखो इस मैच में भी जो इन्वेस्टमेंट हमारे ज़्यादातर स्मॉल लीग में ही रहने वाला है। अगर आप चाहो तो ग्रैंड लीग्स में भी कर सकते हो, पर ज़्यादातर ये स्मॉल लीग्स के लिए मेरे रिकमेंड से मैच काफ़ी अच्छा रहेगा। तो वीडियोस को एंड तक देखना ताकि जो भी इनकी pitch report, batting order with जो प्लेयर स्टार्टिंग्स और जो लॉजिक बेसिस पे डिफरेंशियल प्लेयर रहेंगे हमारे, उनके बारे में भी आप डिटेल्स में जान पाओगे। तो एंड तक इस वीडियो को देखिएगा। और गाइस सबसे पहले जो लोग भी अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो फिर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस कर दीजिएगा ताकि जो भी आने वाले वीडियोस होंगे इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको ही मिलेंगे। और वैसे भी गाइस आप सभी लोगों का प्यार और समर्थन मिलता रहता है तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो वीडियोस को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। बात करेंगे सबसे पहले इनकी प्लेयर इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो ये ओमान डी टी टेन का ट्वेल्थ मैच है जो कि ग्यारह बज के तीस मिनट में मैच शेड्यूल लेट नाइट आपको मैच दिखेगा। हमेशा की तरह का जो सजेशन रहता है कि स्मॉल लीग में इन्वेस्टमेंट करो तो फिर पहले से कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखा करो, ज़्यादा बेनिफिट होगा। जो कंपटीशन लेवल है वो आपको काफ़ी लो मिलेगा। ये मैंने फैंटेसी के तीन चार सालों में रियलाइज़ किया हूँ। बाकी आपकी मर्जी, अगर आप इनकी वेन्यू देखोगे तो ये अलमरित क्रिकेट ग्राउंड ओमान का सेम ग्राउंड है जहाँ पर रिसेंट इस सीरीज़ के पहले के सारे मैचेस खेले गए थे। एवरेज स्कोर अस्सी से एक सौ दस के आसपास में आपको ये स्कोर बनते हुए दिखेगा। और पिच कंडीशन की अगर हम बात करेंगे यहाँ पे तो पिच एक तरह से बैलेंसड है जहाँ पे बॉलिंग बैटिंग दोनों की अच्छी हेल्प मिल रही है। थोड़ी सी फास्ट बॉलर्स को अच्छी मदद मिली है इस वेन्यूज़ पे, तो जो भी बॉलिंग ऑप्शंस रहेंगे ज़्यादातर हमारे टीम में पेसर्स ही रहने वाले हैं। अब टेलीग्राम के साथ भी जुड़ जाओ क्योंकि जो भी fantasy teams small league grand league की होती है शेयर कर देते हैं टेलीग्राम पे। यहाँ पे जुड़ने के लिए आप सभी को सर्च नहीं करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा और लिंक पर आप जैसे ही क्लिक करोगे ना आप हमारे डायरेक्टली रियल टेलीग्राम पे जुड़ जाओगे। तो जुड़ जाना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है फाइनल अपडेटेड टीम्स के लिए। अब बात करेंगे सबसे पहले इनकी प्लेयर इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो अगर देखोगे तो AZA की टीम की ओर से यहाँ पर रिसेंट के दो मैचों में एक जीते एक हार कर आ रहे और इनकी टीम की ओर से गजनीफर इकबाल जो कि ये ओपन बैटिंग रहा तो इस टीम की ओर से दिखेंगे। लास्ट मैच में ट्वेंटी वन इससे पहले सिर्फ तीन रन था, हालांकि टी टेन के चौदह मुकाबले में एक सौ चौदह रन, दस के एवरेज सोलह विकेट्स भी थे, पर रिसेंट फॉर्म में ही बॉलिंग कराया नहीं। सिर्फ एज अ प्लेयर अगर आप बैटिंग इनको लेना चाहो तो अपनी टीम्स में आप पिक करके जाओ। बाकी यहाँ पर जो मजहर अली की बात करेंगे लास्ट मैच में दो विकेट्स था जिसमें दो ओवर्स के बॉलिंग इससे पहले सिर्फ आठ रन था। टी टेन के दस मैचेस एक सौ पैंतीस रन, सोलह के एवरेज और सात विकेट्स इनके देखने को मिलेंगे जिसमें ये बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही कराते हैं। आप एज अ प्लेयर इनको टीम्स में लेकर जाओ। देखो Mazhar Ali as a C B C के लिए भी बेस्ट चॉइस रहेंगे तो आप ग्रैंड लीग के टीम्स में ही रिस्क लेना। स्मॉल लीग में सिर्फ एज अ प्लेयर रखेंगे। बाकी हातिम बाबर अली की बात करेंगे तो वन मैच रिसेंट के मैचों में वन, इससे पहले टू रन का स्कोर था। वैसे भी टी टेन के नौ मैचों में सिर्फ चौरानवे रन और दो ही विकेट्स दिखेंगे, जहाँ पर ना बैटिंग ही अच्छा है ना बॉलिंग। तो यहाँ से अगर ये खेलते भी है तो आप इन्हें इग्नोर करना। और इनके अलावा यूसुफ का भी देखो तो वही हाल है, लास्ट मैच में डक पर आउट, इससे पहले सिर्फ एक ही रन था। अब यहाँ पर सगीर अहमद को हम टीम से पिक करेंगे जो लास्ट मैच में एक विकेट से निकाले थे, इससे पहले इनका पाँच प्लस स्कोर था। हालांकि टी टेन के दस मैचेस टोटल इकसठ रन, जहाँ पे बारह विकेट्स इनके देखेंगे। तो ये बॉलिंग बैटिंग दोनों ही कराते हैं, बेहतर है कि आप सगीर के साथ ही जाओ। इनके अलावा यहाँ पर अकील मोहम्मद की बात करेंगे तो लास्ट मैचों में नौ, इससे पहले ये ना बैटिंग ना बॉलिंग कराए। हालांकि दोस्तों टी टेन के बारह मैचों में सिर्फ इकसठ रन ही दिखेगा, तो अभी इनको हम यहाँ से ड्रॉप करेंगे। वसीम अख्तर भी अख्तर भी ग्रैंड लीग के लिए अच्छे रहेंगे। और रिसेंट के दो मैचों में लगातार ये फ्लॉप गए और टी टेन के सात मैचों में सिर्फ अट्ठा एक सौ अठारह रन उनतीस के एवरेज है, तो अभी इनको भी हम यहाँ से ड्रॉप करके इस मैच में चलेंगे। अब देखो जो मेन बॉलिंग है इस टीम के पास, एक तो हैदर रह सकते हैं जो कि टी ट्वेंटीज़ के सात मैच में दस विकेट्स पर लगातार दो मैचों में फ्लॉप थे। इनके अलावा अगर आप चाहो तो शहबाज रहीम के साथ जाओ, रिसेंट के दो मैचों से ये भी पूरे बॉलिंग डालें बॉलिंग डाले, उसके बाद इनको भी विकेट्स वगैरह यहाँ पे मिला नहीं। मेहदी हसन लास्ट मैच में ना बैटिंग ना बॉलिंग करा, वैसे भी इससे पहले इनका एक विकेट एक ओवर्स के बॉलिंग था जहाँ पे वो भी ये विकेट लेस थे, पर टी टेन के बारह मैचों में सिर्फ सात ही विकेट्स दिखेंगे। तो अभी मेहदी हसन को हम ग्रैंड लीग टीम्स में रखने वाले। बाकी यहाँ पर जो मेहदी मैं सॉरी मोहम्मद फराज की बात करेंगे तो ये रिसेंट मैचों में वन विकेट्स, इससे पहले ये विकेटलेस थे और टी ट्वेंटीज़ के ग्यारह मैचों में नौ विकेट्स ही दिखेंगे। तो उतना भी खास अच्छा इनका बॉलिंग नहीं है, फिर भी एक एवरेज विकेट टेकर से टीम्स में आप रिस्क ले सकते हो। आप एज अ प्लेयर बॉलिंग में लेकर ही जाओ। बेंच में से अगर कोई भी प्लेयर यहाँ से खेलता है तो इन सभी प्लेयर्स के स्टैट्स इन्फॉर्मेशन मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड करा ही दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर आप नहीं जुड़े अभी तक तो हमारे टेलीग्राम को जुड़ जाओ। बाकी अगर हम टॉप प्लेयर परफॉर्मेंस की अगर हम बात करें, देखो एजेड की ओर से हम इकबाल को टीम्स में रखेंगे, दूसरे ऑप्शन मंसूर अली रहेंगे, तीसरे प्लेयर यहाँ पर हमारे पास सगीर अहमद है, चौथे ऑप्शन हो सकता है कि हम हैदर के साथ जाए या फिर शहबाज रहीम के साथ जाए। बाकी जो पांचवें ऑप्शन यहाँ पे देखो तो मोहम्मद फैज़ हमारे फराज हमारे टीम्स में रहेंगे। अब अगर हम इनके अलावा क्यूटी टीम की अगर हम बात करें तो इनको भी टीम ने दो मैचों में एक जीते एक हार कर आ रहे हैं। अब देखो इनकी भी टीम की ओर से कर से प्रजापति जो ओपन कराते रिसेंट मैचों में तेरह इससे पहले डक पर आउट था, बैटिंग से आउटस्टैंडिंग फॉर्म और प्रजापति हमारे लिए इस टीम के मेन बैटिंग है तो इनको हम लेकर ही जाएंगे। साथ ही यहाँ पे रतन का भी लास्ट मैचों में थर्टी वन इससे पहले ट्वेल्व का स्कोर था। अब टी टेन के ग्यारह मैचों में सिर्फ दस रन देखोगे तो नौ विकेट्स भी इनके दिखेंगे, पर बॉलिंग अभी रिसेंट के मैचों में नहीं करा रहे, जो भी है वो बैटिंग ही आपको दिखेंगे। बाकी Sohaib Khan right hander batsman है, टी टेन के चौदह मैचों में टोटल एक सौ अठहत्तर रन, सोलह का एवरेज और सिर्फ वन विकेट्स ही दिखेंगे। लास्ट मैचों में थर्टी एट इससे पहले ये फ्लॉप थे। हालांकि दोस्तों अगर फर्स्ट इनिंग में टीम बैटिंग कराएंगी तो आप रिस्क लेकर सोएब के साथ जा सकते हो। अब अयान खान इस टीम के मेन ऑलराउंडर है, जिसमें ये बॉलिंग और बैटिंग दोनों कराएंगे। खास करके हम इन्हें ग्रैंड टीम्स में सीबीसी करने वाले हैं। अब देखो टी टेन के चौदह मैचों में एक सौ तैंतीस रन, बाईस के एवरेज, जहाँ पे चार विकेट्स दिखेंगे। पर रिसेंट दो मैचों में फर्स्ट मुकाबला दो विकेट्स था, सेकंड मैच में फ्लॉप थे, पर प्लेयर्स बहुत ही अच्छे रहेंगे टीम्स में इनको पिक करना। और अयान खान को आप ग्रैंड लीग और मिनी जेल टीम्स में खास करके सीबीसी करके जाना। सूरज ना बैटिंग अच्छा ना बॉलिंग, वैसे भी इसी पाँच से छः नंबर बैटिंग के लिए आ गए। इनके अलावा यहाँ पर जो सिद्धार्थ का भी देखो तो लास्ट मैच में फ्लॉप थे, और इससे पहले वन विकेट एक ही ओवर्स के बॉलिंग था। तो यहाँ से एज अ इनको भी ड्रॉप करके ही जाना। बाकी आशीष का भी देखो तो ये बॉलिंग नहीं कराएंगे, पर रिसेंट मैच में उन्नीस, इससे पहले ये फ्लॉप रहे थे। आशीष एक बेस्ट प्लेयर रहेंगे, पर इनको ग्रैंड लीग टीम्स में ही आप रखो, फर्स्ट इनिंग में टीम बैटिंग कराती है तो। हालांकि जो मेन बॉलिंग है आफरी दिखेंगे, लास्ट मैच में फ्लॉप, पर इससे पहले दो विकेट्स था। वही अगर आप श्रीवास्तव का भी देखोगे तो ये राइट में लेग स्पिन बॉलिंग, जो कि टी टेन के सोलह मैचों में चौदह विकेट्स पर फर्स्ट मैच तीन विकेट्स और सेकंड मैच में वन विकेट, जिसमें ये दो में भी ओवर्स का है, राइट में लेग स्पिन बॉलिंग है। अभी इनको भी यहाँ से हम इस मैच में पिक करके जाने वाले हैं। अब देखो मुनीस का भी अगर आप फॉर्म देखो तो टी टेन के चौदह मैचों में बारह विकेट्स दिखेंगे, जो लास्ट के वन मैच वन विकेट्स, इससे पहले भी वन विकेट्स, पर ये एक से ज़्यादा ओवर के बॉलिंग नहीं कराएंगे, ये चीज़ दोस्तों ध्यान रखना। अब इनके साथ जाओ या फिर संदीप गोंड का भी देखो तो तेरह मैचों में बारह विकेट्स, दो विकेट्स ही थे लास्ट फॉर्म विकेटलेस, इससे पहले वन विकेट्स थे, और आप इन दोनों में से किसी एक बॉलिंग के साथ रिस्क ले सकते हो। बाकी देखो इनकी टीम की ओर से कश्यप प्रजापति और दूसरे ऑप्शन रतन हमारे टीम में रहेंगे। तीसरे प्लेयर यहाँ पर अयान खान रहेंगे हमारे टीम्स में। चौथे प्लेयर्स के तौर पे यहाँ पे देखोगे तो हम अफरीद के साथ जाएंगे, और बाकी जो पांचवें ऑप्शन है श्रीवास्तव रहेंगे, छठवें ऑप्शन मुनीस अंसर और यहाँ पर संदीप गौड़ में से किसी एक को रखने वाले हैं। और बेंच में से अगर कोई प्लेयर यहाँ से खेलता है तो इन सभी प्लेयर्स के स्टार्ट्स इन्फॉर्मेशन आपको टेलीग्राम पे देंगे और हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइएगा। फिलहाल अभी चलते हैं अपनी फैंटेसी टीम्स की बात करते हैं। अब गाइस देखो मैंने विकेट कीपिंग ऑप्शन से मोहम्मद के साथ जा रहे, दूसरे ऑप्शन जो बैटिंग कर प्रजापति और रतन रहेंगे। तीसरे प्लेयर यहाँ पे हमने इकबाल को रखा है, अगर आप चाहो तो अपने इच्छा अनुसार टीम्स में चेंजेस भी कर सकते हो। इनके अलावा यहाँ पर एश अहमद या टीम के मेन ऑलराउंडर्स है, दूसरे ऑलराउंडर्स यहाँ पर मजहर अली के साथ आएंगे, तीसरे प्लेयर यान खान और यहाँ पर जो कि एस खान हमारे ये पांचवें बॉलिंग ऑप्शन इस मैच में रहेंगे। सेम टीम्स के साथ इन्वेस्टमेंट है, बाकी आप बॉलिंग देख ही रहे होगा। और जो भी टीम के टीम में टॉस के बाद चेंजेस होंगे इसके सारे अपडेट्स आपको टेलीग्राम पे ही मिलेगा, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम को ज्वाइन करना। और यहाँ पर अयान खान को इस मैच में भी हम कैप्टन करने वाले, वाइस कप्तान यहाँ पर मजहर अली के साथ जाएंगे। अगर आपको चेंजेस करना हो तो फिर चेंजेस करना, पर मेरे फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम के साथ जुड़ जाएगा, डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक है। फिलहाल गाइस मिलते हैं मैं नेक्स्ट मैचेस के साथ, तब तक आप हमारे टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइएगा, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा।